क्या आप MP डिया लड़ की परिक्षा की तयारी कर रहे हो तो बिल्कुल सही वीडियो पर आये हो हलो स्टूरेंट्स मेरा नाम है अभिशीक वर्मा और स्वागेट है आपको हमारे चाया स्टड़ी क्लास पर जहां आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ विशे भाषा बोध एवं प्रारंबिक भाषा विकास यह जो विशे मैं आपके लिए कर रहा हूँ और हम बात करने माद है आज इस वीडियो में इसके इकाई 5 और 6 की जी हां इसका इकाई 5 भाषा कॉशन क् क्या आ आप विडियो पूरा देख पाई इस सुडियो में आपको मिलेंगे वस्तोनिस प्र उत्तर जो दो नंबर के आते हैं आपको मिलेंगे अती लेगए उत्तर हया और दिर उत्तर हैं तो इस 5 तो 6 आइसे कितने, अंगों के, कौन से प्रस्ण आते हैं इसका, अंग की भाजन भी समझाऊंगा, साथी ताथ मैं बताऊंगा, कि इसमें कौन से सबसे, महतापुल उत्वर के अजयए हैं, उन प्रस्णों के उत्वर कैसे लिखना हैं, यहां से आप बहुत अच्छी पढ़ाई कर सकते हो और साथ ही साथ आपको अगर नोट्स चाहिए डिलेड के तो दिये के नमरों पर संपर किजिए आपको डिलेड के नोट्स मिलेंगे बहुत ही कम दाम में तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के और बात करते हैं भा लग उत्री नमबर का और 2 M, Q objective 1 नमबर का एक ही प्रश्ण आएगा चार नमबर का लग उत्री नमबर का और 2 M, Q objective और चार नंबर का इकाई 6 से आएगा एक ही प्रश्मा आएगा चार नंबर का लगु तरिय वे देगा हो अगर चार नंबर रखी तो बड़ा देखें तो इसके साब से ठीक है तो यह हो गया अंक भाजर का अब हम बात करते हैं कि सबसे महतपुल प्रशन उत्तर जो वस्तोनि कौन सी प्रख्रिया है संदेश का मतलब ऐसे प्रख्रिया जिसमें अप अच्छे काम के- कणता है किसी कारिक को अच्छे मकसद से करते हैं उसे स्वत प्रख्रिया क्यों सुनते हैं हम सुनते इंकि सेरी यहpta किसी बात समझ ना पाए नहीं समझ पाए इस सुनते हैं तो यह सवधे श्रवन कौसल भाष्र ने की सक्ति हैं या रखेगा अगला भाषा की सबसे छोटी हीकाइड क्या है और भाषा की सबसे छोटी हीकाइड जो है वो है ध्वनी स्वनीम जिसे कहते हैं तो भाषा की सक्थे छोटी ही काई है, ध्वनी जिससे स्वनीम कहा जाता है, इससे स्वनीम भी कहते हैं, याद रखेगा, या स्वनी जो है, किस चीज की काई है, भाषा की सबसे छोटी ही काई है, ऐसा भी प्रशन पूछ देगा, आपको ध्यान रखना, अगरा, हिंदी में वेंजन वर्णों की संख्या कितनी होती है, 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 वेंजन वर्णों की संख्या कितनी है तो हिंदी में स्वर्ण वर्णों की संख्या 11 है कुल मिला के 11 है उसके बाद पठन का अर्थ है स्वास्वर और मौन वाचन पठन मतलब पढ़ने का अर्थ क्या होता है स्वास्वर यानि बोलके पढ़ना जैसे की मैं पढ़ता हूं स्वास्वर् वाचन मतलब पढ़ना तो स्वास्वर वाचन और दूसरा मौन वाचन चुप रहेकर शांत मनमें पढ़ने लिए लोग बैठके कैसा पढ़ते हैं लाइबरी चिला के थोड़ी पढ़ते हैं एक लगा था वो जाता था जैसे थोड़ी थो छोटे-बच्चों को काम है बच्प तो यह मैं सोचिए किसे दो नमर दिला कर जाएगा भई यह बहुत important है ठीक है तो पहला तो भई श्रवन कोसल जो है एक सौध देश्य प्रक्रिया है दूसरा श्रवन कोसल में कितने सक्तिया समाइत होती तो भई एक शक्ति समाइत होती है भाषा की सबसे छोड़ी काई ध्व पूछ सकता है तो इसको आपको ध्यान रखना है आप वीडियो के इंट बने रहे हैं और देखिए कि यह प्रश्ण के उत्तर कैसे रिखन में समझाता हूं आपको सिर्फ यह एक वीडियो देखकर पुरा का पुरा याद हो जाएगा चाले देखते है पहला मौखिक यानि कि हम जो अभिवैक्त करते हैं जो दिखाते हैं उसे मौखिक अभिवैक्ती करते हैं अभी मुझे जो आता है मुझे डियृड की जानकारी है मुझे जो इंफॉर्मेशन नॉलेज है मैं आप तक अभिवैक्त कर रहा हूं आपके सामने प्रस्तूत कर रहा हूं आपके यह करता हूँ, यह मौखिक अभिवैक्ति, मौखिक मतलब भाई, ओरल पता ही होगा, आपको ओरली बोल कर करना, अगर मैं लिखित अभिवैक्ति की बात करता है, तो यह मैं जो बोल रहा हूँ आपको, मौखिक अभिवैक्ति है, ठीक है, तो लिखित अभिवैक्ति क्या होती कि यह सुनने इसकी परिभाशा कैसे रेते हैं जब धनी एवं सवरोखी सहायता से अपने विचारों भावनाओं को मौखिक रूप से दूसरों के सामने प्रकट करना इसे कहते हैं मौखिक अभिव्यक्ति की विश्रस्ताय होती है मौखिक अभी वक्ति विसर्स आय देख लेजिए स्वभाविक्ता यह स्वभाविक्ता चीज है नैच्रल आता है ऐसा नहीं अगर आपको कोई चीज है आपके मन में कुछ विचार है तो आप जरू नहीं कि आप उसको किसी के सामने लेखे करें इस आरू से समझाओ उससे आप जो कहा हुँ स्पाविक्ते संच्छिया आपको मौ मोखिवक्ती में स्पाश्च्रता होना चाहिए clear-safe बोलना चाहिए शिष्टता यानि कि यह सिष्ट होकर विवहार करना चाहिए यानि कि पुलाइटली बोलना चीह विन मुर्टा से बोलना चाहिए, तू ऐसा गालिया उगरे करके कारी रोच करके ऐसा नहीद करना चाहिए, हम्हें स्रिश्टरता के पुरुवक बात करने चाहिए, श्रिश्टरता से प्यार से पुरैट नियुक्ति, फिर सरो माने भाषा, बै किसी के सामने प्रकट करो तो आपको मौखिक बोलना पड़ेगा मौखिक तो मैंने अभी भोजपुरी भाषा हो लिए आपको समझाई नी क्योंकि वह भाषा आप नहीं जानते हैं मैं जानता हूं तो आपके समझ गई तो सर्वमान भाषा जो है वह होनी चाहिए जब भी मौखिक तो सर्वमान भाषा याने सब को आने चीहों ऐसी भाषा टीक अगला प्रशन देखिए बोलने में विराम चिन्न की क्या भूमिगास पस्ट कीजिए बोलने में जो विराम चिन्न होते न, विराम चिन्न जहां ऑन धान्य सम्झानी करें थे गार। पकड़ो मत जाने दो ठीक है यह आपके सामने की वात क्या है बहुत ध्यांते देखो सभी लख सुनों तो बहुत ध्यांते देखो पकड़ो मत जाने दो पकड़ो मत अगर मैं यहां पर विरामचीन लगा दूँ इसका रथे क्या हुआ पकड़ो मत जाने दो मत उसको पकड़ो मत जाने पकड़ो मत जाने दो, अब क्या बोड़ रहे हैं, पकड़ो भाई, मत जाने दो, पकड़ो मत जाने दो, ठीक है, तो यह देख लो, अब एक विराम चिन हमने अल्ब विराम यहां से यहां कर दिया, यहां का यहां कर दिया, पूरा अर्थ ही बदल गया, तो इस उधारन से वाक्यों में लगाने बहुत आवश्यक होते हैं उनसे श 버दों का वाक्यों का अर्थ स्पष्ट होता है और अर्थ बदल जाता कई हबार विराम चैन न गजया होता करण resultado तो हरंगे दरह मैं छाटो को अगर दो अगे विराम चैन यहां पड़ा तो पले ह baking next बाल साहित क्या होती है बाल साहित याने लिटरेचर बच्चों के लिए जो लिटरेचर आता बच्चों के लिए जो साहित आता पढ़ने लिखने की किताबे आती है उसका मतलब क्या है उसकी सामगरी भी लिखे तो बाल साहित क्या होता है बच्चों को कहानिया कविता हैं बहुत समस्ती है बच्चों को गीत कहानिया इनसे बहुत प्रेना मिलते हैं बच्चों को चुटकिले हसी मजाक पहेलिया यह स्वाच्छी रखती है तो बच्चों के लिए जिस साहित की रचना की जाती है उसे बाल साहित कहते हैं बच्चों क समझग लायक, बच्छों की रूद्ची पसंद लायक, जो अगर syllabus,ואate program बना जाया, उसके हिसाब से रचना की जाये सहित क्यूं, तो इसे बाल चाहित कहेंगे बाल साहित क्या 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 आता है, कवीता, कहानी पहली कवीता, कहानी पहली, जहाँ पंसना आता है तो आप अगर चौथी पांची तकी किताबे उठा कर देखोंगे तो आपको सब किताबों में यही मिलेगा क्योंकि बच्चों को यही पसंद होता है बच्चे इसी के द्वाड़ा बहुत अच्छे से सीख पाते है अगरा देखे सवार वाचन और मौन वाचन में अंतर भाई सवार वाचन और मौन वाचन सवार वाचन मतलब बोल के पढ़ना और मौन वाचन मतलब भाई सांत रेकर पढ़ना तो सवार वाचन देखे भाई बोल कर पढ़ना मैं बोल कर पढ़ रहा हूं तो इससे आपको आवाज हुरिए, उर्जा खर्च हुरिए, मौन वाचर में आपको पता भी नी चलेगा, उर्जा भी खर्च नहीं होगे, मन के मन में बोल लूँगा, मैं, दूसरा, सवासवर वाचर में गलती पता चल जाती है, मैं अगर गलत प से मुझे लग रहा है, 90 से भी जाता, 99% कह सकता हूं, यहां इससे जुड़ावा सवाल जरूर आएगा, अब यहीं ना पूछ दे अंतर, विकिना हो सकता है, अलग से सवार सवर पूछ दे या, अलग से मौन वाचर पूछ दे, ठीक है, इससे जुड़ावा सवाल तो आना गैरेंटिड है, इस बात को आप जान लीजिए, तो students, यह होगे सारे सबसे महतपूर दस प्रशन उत्तर, जो वस्तुनिष्ट भी है, आती लग उत्र भी है, यह आपकी इकाई 5 और 6 के उत्तर है, इकाई 5 और भाशा कौशल क्या है, और इकाई 6 भाशा कौशल का विकास, इन दोनों की काईउ से मिला कर इस सारे महतपूर प्रशन उत्तर आपके सामने में रखे, अगर आपको पूरा समझ में आ गया है, अगर आपको अच्छी लगी वीडियो, तो वीडियो को लाइक जलूर कीजिए, साथे साथ चैनल पर नया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर तो आपकी तयारी डेर्ट की बहुत अच्छी हो जाएगी, आप 70% से ज़्यादा गेन कर पाएगे, और आप और भी पढ़ाई करना चाते है, डिटेल में, आपको नोट्स चाहिए, तो दिये गए नमरों पर संपर कीजिए, आपको नोट्स मिलेंगे बहुत ही कम दाम में, जिससे आप क्या कर सकते हैं, आपने डेर्ट के परिशा में 90% स्कोर कर सकते हैं, यह 80-90% भी आपका स्कोर हो जाएगा, तो स्टुडर्स आपसे मिलेंगा हम अगले वीडियो में, आप चाहे तो हमें टेलिग्राम गृप पे फॉलो कर सकते हैं, टेलिग्राम गृप जोइन आप